अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हकीम यासिर में एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ high blood pressure यानी hypertension के ऊपर। यानी high blood pressure को hypertension भी कहा जाता है। तो इसके अंदर हम जानते हैं आखिर ये high blood pressure या hypertension होता क्यों है। इसके अंदर ऐसा होता है, उम्र बढ़ते के साथ साथ हमें high blood pressure का मसला हो जाता है। यानी उल्टा सीधा खाना पीना, वक्त बेवक्त खाना पीना, इस वजह से भी हमें ब्लड प्रेशर का मसला होता है। तेज़ मसाले वगैरह या हमारा कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा बढ़ जाना, कोलेस्ट्रॉल खून के अंदर जो गाढ़ापन आ जाता है यानी चर्बी का लाक आ जाती है, और इस वजह से भी हमारा ब्लड प्रेशर का मसला हमें हो सकता है। और ज़्यादा टेंशन में रहना, डिप्रेशन में रहना, स्ट्रेस वगैरह हो जाती है, नींद पूरी नहीं लेना, इस वजह से भी हमें hypertension और high blood pressure का मसला होता है। लेकिन ये तो आप सब लोग जानते होंगे, लेकिन इसके लिए मैं आज आपको एक ऐसा इलाज बताने वाला हूँ जिसको आप यानी ना तो ये कोई मेडिसिन है, कुल मिलाकर ये सिंपली आपके ऊपर वर्क करती है ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में। कोलेस्ट्रॉल जो आपका बढ़ गया है जिसकी वजह से आपको high blood pressure का मसला होता है, यानी एकदम से प्रेशर बढ़ जाना और खून गाढ़ा हो जाना, तो इस तरीके को इस्तेमाल करने के बाद जो मैं चीज़ बता रहा हूँ तो आपका जो है कोलेस्ट्रॉल भी कंट्रोल के अंदर आ जाएगा और high blood pressure जैसे होगा वो वापसी फ़ौरन कंट्रोल के अंदर आ सकता है बिना किसी दवा के। तो सबसे पहले नंबर पर आप इन्हीं चीज़ों को इस्तेमाल करेंगे तो आपका ब्लड प्रेशर जो है अंडर कंट्रोल के अंदर आ जाएगा। High blood pressure से क्या क्या हो सकता है? देखिए, high blood pressure बढ़ता है अचानक से, इससे ब्रेन हैमरेज भी हो सकता है और पैरालाइज भी हो सकता है आपको, और साथ ही साथ आपका जो है हार्ट अटैक का भी मसला इसके अंदर आ जाता है, यानी हार्ट फेल वगैरह जो हो जाते हैं इसके अंदर ये भी मसला आता है। धुंधला दिखने लगता है और चक्कर आते हैं और टॉयलेट बहुत ज़्यादा आने लगती है, यानी पेशाब बहुत होता है। तो कुल मिलाकर ये इसके अंदर मसला मसाइल पेश आते हैं। तो जानते हैं आखिर इन चीज़ों को अगर आप देख रहे हैं कि ऐसा होता है और आप इसी इलाज के बारे में कुछ, कुछ ऐसा जानना चाहते हैं जिसके अंदर दवा इस्तेमाल नहीं करना पड़े, लेकिन कुल मिलाकर आपका ब्लड प्रेशर फ़ौरन कंट्रोल के अंदर आ जाए, तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहले नंबर पर हम कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने की बात करते हैं। कोलेस्ट्रॉल के अंदर खून के अंदर गाढ़ापन जो आ जाता है तो उसको हम कंट्रोल किस तरीके से कर सकते हैं, उसके लिए हम सेब का सिरका का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी सुबह को खाली पेट, सुबह को खाली पेट ये देखिए सेब का सिरका कोई सी बॉटल ले ली बाहर मार्केट से लेके ऑर्गेनिक होना चाहिए, यानी मतलब कुल मिलाकर ये है कोई इसके अंदर केमिकल वगैरह ज़्यादा मिला नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो हमारा जिससे भरोसा हम वही अपने पास रखे हुए हैं, मंगाना चाहे तो मंगा भी सकते, कोई मसला नहीं है। तो सेब का सिरका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सेब के सिरके से क्या है कि आप एक चम्मच सुबह खाली पेट सेब का सिरका इस्तेमाल करेंगे एक गिलास गर्म पानी के अंदर, एक गिलास गर्म पानी, एक चम्मच सेब का सिरका, और वो सुबह को खाली पेट आपको ले रहा है। अगर आपने दो चम्मच एक साथ लिए तो आपको ऐसा लगे जैसे आपके जिस्म के अंदर सुइयाँ चुभ रही हैं। इसे ज़्यादा नहीं लेना, एक बार लेना सिर्फ सुबह में, और दो बार अगर लेना चाहे, ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल का मसला हो या बाईपास सर्जरी वगैरह किसी की हो, हो रखी हो तो उनको भी दिक्कत होती है, अगर वो लेना चाहें तो दो टाइम भी ले सकते हैं, फ़ायदा उन लोगों को भी है। तो एक बार सुबह में और एक बार रात को सोते वक्त। लेकिन सेब का सिरका या कोई सा भी सिरका लेने के बाद कम से कम एक दो घंटे के लिए आपको दूध का कोई तरीके का सेवन नहीं करना है, नहीं तो सफ़ेद धब्बे वगैरह ये आपने सुना होगा, इस तरीके का मसला हो जाता है। तो एक तो ये हो गया कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने के लिए। दूसरे नंबर पर कोलेस्ट्रॉल के साथ साथ एक चीज़ का ध्यान रखिए, परहेज़ करना, उसके बाद बताते हैं बीपी कंट्रोल में कैसे करेंगे।
परहेज़ के अंदर ये समझ लीजिए कि आपका अंडा, मांस, मुर्गा, मच्छी वगैरह और जितनी भी तली हुई चीज़ें, खट्टी चीज़ें और तेज़ गर्म मसाले वाले आइटमों को कंट्रोल के अंदर करना पड़ेगा। जो भी खाने के ऊपर जो ऑयल आ जाता है ऊपर, उस खाने के ऊपर जो ऑयल आ जाता है उससे बचना पड़ेगा, वो आपको बिल्कुल नहीं खाना पड़ेगा। और साथ ही साथ जितने भी बाहर के मैदा की आइटम होती है, बाहर की जितनी तली हुई चीज़ें उनसे बचिए और घर की जो भी है वो खा सकते हैं, देसी घी का सेवन कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। आप जितना भी इसके अंदर रिफाइंड ऑयल वगैरह ये सारे इसके अंदर बन रहेंगे, जैतून का तेल आप खा सकते हैं, कोई मसला इसके अंदर नहीं है। फ्लैक्सीड ऑयल होता है वो भी आप खा सकते हैं, यानी और साथ ही साथ मतलब अलसी का तेल वगैरह आप खा सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। अच्छा, अब आ जाते हैं हम, ये तो हो गया हमारा परहेज़ का। पर अंडे की जर्दी इसके अंदर नहीं खाएं और अंडे की अगर सफ़ेदी यानी एग यॉक हटाने के बाद एग वाइट अगर आप खाना चाहें सफ़ेदी अंडे की, तो वो आपके लिए फ़ायदा कर सकती है, लेकिन अंडे की जो जर्दी है वो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान करेगी इसके अंदर, ठीक है। और तेज़ गर्म मसाले वगैरह इससे परहेज़ करिए। अब आते हैं बीपी कंट्रोल में कैसा होगा। जब भी आपको दिक्कत होगा, आपको बहुत ज़्यादा बीपी बढ़ा, कुछ नहीं करना, यानी ये समझ लीजिए मेरे पास छोटी बॉटल है अभी, वो ख़त्म हो गई बड़ी, तो इसके अंदर है ये गुलाब जल, गुलाब जल ले लिए, गुलाब का अर्क ले लिए और इसके अंदर लगभग लगभग तीस एम एल है ये, तो तीस एम एल गुलाब अर्क, ये एक बॉटल एक ही बार में ली जाएगी, ज़्यादा महंगी नहीं है, सस्ती मिल जाएगी आपको। अगर बड़ा इसका पैक लेंगे तो आपको सस्ता ही पड़ेगा ये, ठीक है। तो आप क्या लेंगे, एक गुलाब जल लेंगे या गुलाब का अर्क ले लेंगे और आपको आधा गिलास पानी और आधा गिलास पानी और आधे गिलास पानी के अंदर तीस एम एल आपको गुलाब का अर्क इसके अंदर लेना पड़ेगा। इसको लेने का तरीका यह है, कभी भी आपका बीपी बढ़ा तब ले सकते हैं, ठंडा पानी करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि गुलाब की तासीर खुद एक ठंडी होती है, जैसे ही ब्लड जैसे ही अंदर मिलेगा तो ब्लड को शांत कर देगा, ठीक है। और दूसरे नंबर पे ये कि इसके अंदर अगर आप इसको लेते हो ना, मतलब कि चक्कर वगैरह आते हो और दिल पर घबराहट जो होती है, क्योंकि गुलाब दिल के ऊपर बहुत ज़्यादा काम करता है, दिल को सुकून देता है, तो इसलिए आप जब इसको इस्तेमाल करोगे तो ये दिल को भी सुकून में रखेगा, चक्कर जो आ रहा है आपको वो नहीं आएंगे और घबराहट वगैरह ये सब चीज़ें कंट्रोल के अंदर आ जाती हैं। तो तीस एम एल जो लेना है आपको गुलाब जल या गुलाब अर्क और साथ में आधा गिलास पानी इसका सेवन करें और इससे आपका ब्लड प्रेशर वगैरह ये जो चीज़ है आपकी कंट्रोल के अंदर हो जाएंगी। इस चीज़ को इस्तेमाल करिए। अगर इसकी बड़ी बॉटल वगैरह कोई भी चीज़ चाहिए तो मार्केट से मिल सकती है, नहीं मिले तो हमसे राब्ता कर सकते हैं। और बाकी किसी भी जड़ी बूटी के बारे में जानना है या कोई भी दवा के बारे में जानना है तो आप हमसे राब्ता कर सकते हैं, मंगा सकते हैं। बाकी अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।